नमस्कार डियर स्टूडेंट्स, वीडियो पर आप सभी छात्रों का स्वागत है। आज का यह वीडियो आप सभी छात्रों के लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेशल होने वाला है। स्पेशल क्यों होने वाला है? क्योंकि यहाँ पर आपके लिए जो Rbse यानी कि राजस्थान बोर्ड का जो आपका Social science का सामाजिक विज्ञान का जो पेपर है वो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। आपको पता है कि आपका टाइम टेबल आ चुका है। उनतीस मार्च को जो आपका पेपर आएगा सेम कुछ ही इसी प्रकार से आपका आने वाला है। और ये जो पेपर है वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Viral paper आप सभी छात्रों के लिए लेकर आया हूँ और इसमें से जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो सभी आपके लिए ज़्यादा एक तरीके से अनिवार्य रूप से आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। बाकी अस्सी नंबर का ये पेपर है, बीस नंबर आपके सत्रांक के भेजे जाते हैं जो कि आपकी स्कूल के द्वारा भेजे जाएंगे। जो बुधवार को आपका पेपर होगा उनतीस मार्च को, आप उससे पहले इस पेपर को देख के जाना और इस पेपर के आंसर यहीं पर मैं बताने वाला हूँ। ऐसा नहीं है कि आपको मैं पेपर पढ़कर ही बताऊंगा, इसके साथ में जो आंसर है वो भी मैं आपको बना मतलब कि बताऊंगा, जो कि एक तरीके से बिल्कुल करेक्ट रहेंगे आप सभी के लिए। तो चलिए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल पर फर्स्ट बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बाकी मैं Rbse की जो प्लेलिस्ट है वो बना दूंगा, जितने भी पेपर है ओल्ड पेपर आपको वहां पर देखने को मिल जाएंगे। एक बार चैनल पर जाकर जरूर विजिट कर लेना, ठीक है। तो बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट क्वेश्चन है। तो देखिए लगातार मैं आपको बताते हुए भी चलूंगा, एक बार आपने नहीं देखा है तो एक बार देख लेना, आपको लगातार सब कुछ यहाँ पर मैं बताते हुए चलूंगा। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, राजस्थान की सबसे लंबी एवं एकमात्र वर्ष भर बहने वाली नदी है, कौन सी नदी है? तो देखो आपको मैं बताना चाहूंगा यहाँ पर इसका आ, मतलब कि राइट आंसर होगा वो होगा चंबल, ठीक है। चंबल राजस्थान की एकमात्र बारह मासी यानी कि बारह महीने बहने वाली एक नदी के रूप में भी जानी जाती है और यह राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी है, ठीक है। ये भी आपको बता रहा हूँ, यानी कि जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन बनेंगे वो भी यहाँ पर मैं बताते हुए चलूंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की कुल जनसंख्या का कार्यशील भाग है, तो क्या भाग है? तो देखिए यहाँ पर काफ़ी आंकड़े दे रखे हैं आपको, साठ पॉइंट उनतीस प्रतिशत दे रखा है, पैंतालीस पॉइंट जीरो वन प्रतिशत दे रखा है, पचास पॉइंट टू वन प्रतिशत दे रखा है, थर्टी पॉइंट जीरो जीरो प्रतिशत दे रखा है। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है आपका, देखो कुल जनसंख्या का अब सिक्सटी थ्री पॉइंट फोर प्रतिशत है, ठीक है, मतलब कि कार्यशील आयु हो सकती है। तो इसका मैं आपको बताना चाहूँगा सिक्सटी थ्री दे रखा है, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा सिक्सटी, ठीक है। क्या होगा? सिक्सटी पॉइंट ट्वेंटी नाइन प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका वो है, बाईसी किसके दरबार में रहते थे?
तो देखिए किसके दरबार में रहते थे? तो यहाँ पर आपको ऑप्शन दे रखे हैं, जैसे सवाई सवाई जय सिंह, शिवाजी हो गए, प्रताप सिंह हो गए, रणजीत सिंह हो गए। तो आपको मैं बताना चाहूँगा इसका राइट आंसर होगा सवा सवाई जय सिंह, ठीक है, सवाई जय सिंह, मतलब कि एक तरीके से राइट आंसर होगा इसका। जैसे सवाई जय सिंह नहीं, इसका राइट आंसर होगा आपका प्रताप सिंह, ठीक है, प्रताप सिंह इसका राइट आंसर होगा, सवाई प्रताप सिंह, ठीक है। तो जैसे इनका अभी जैसे मैंने बाईसी बोला तो इससे पहले था गंधर्व बाईसी किसके दरबार में रहते थे? वो रहते थे प्रताप सिंह के दरबार में। फोर्थ क्वेश्चन है, राजस्थान का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो जो राजस्थान में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है वो सांगानेर जयपुर में स्थित है। कहाँ पर? सांगानेर जयपुर में। यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा जयपुर, ठीक है, जो कि सांगानेर थाने के पास में पड़ता है, वहीं पर स्थित है। आप चाहो तो इसको जाकर देख भी लेना। सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? तो जो ब्रह्म समाज है इसकी स्थापना किसने की थी? देखो ब्राह्मण, वैसे ब्रह्म को ब्राह्मण ही बोल सकते हैं, तो उसको सभी कुछ छात्रों को पता है कि राजा राम मोहन राय ये एक तरीके से इसके संस्थापक भी है, ठीक है, संस्थापक या इसकी स्थापना इन्होंने ही की है। सभी क्वेश्चन के आंसर बताते चलूंगा। अब जैसे सातवां क्वेश्चन आ चुका है, ये लंबे क्वेश्चन है, इनको भी यहाँ पर मैं बताते हुए चल रहा हूँ। काफ़ी इंपॉर्टेंट पेपर है आप सभी छात्रों के लिए। बाकी पेपर भी मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा, आप टेंशन मत करना। बाकी आप अपनी तैयारी में कमी मत छोड़ देना और इस चैनल को इतना सब्सक्राइब कर लेना और अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर कर देना, जिससे उनको भी ये चीज़ें पता लग सके। सातवां क्वेश्चन है आपका, मिट्टी किसे कहते हैं, समझाइए। तो सीधी सी बात है, देखो पृथ्वी के पृथ्वी के ऊपरी सतह पर मोटे, मध्यम और बारीकी कार्बनिक तथा अकार्बनिक मिश्रित कणों को मृदा या मिट्टी, आप संस्कृत में मृदा बोल सकते हो या उसको वैसे सोइल बोल सकते हो या वैसे इसको मिट्टी बोल सकते हो। तो इसको क्या कहते हैं? इसको मिट्टी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृदा की ऊपरी सतह पर से मिट्टी हटाने पर प्राय जो प्राप्त प्राप्त होती है उसे चट्टान कहते हैं, ठीक है। चट्टान का भी आपको क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका आठवें नंबर का, लिंगानुपात क्या है? 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में कितना लिंगानुपात है? देखो 2000 की जनगणना के अनुसार भारत का लिंगानुपात जैसे प्रति हजार, ठीक है, प्रति हजार पुरुषों पर 940, ठीक है, प्रति हजार पुरुषों पर 940 महिलाएं हैं। राजस्थान का लिंगानुपात प्रति हजार पुरुषों पर 928 है। लिंगानुपात ग्रामीण 933 है, ग्रामीण का 933 है। लिंगानुपात एक तरीके से इसको ये बोल सकते हैं कि हजार व्यक्तियों पर मतलब कि महिलाओं की संख्या ही लिंगानुपात कहलाती है प्रति हजार व्यक्तियों पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नाइन नंबर का। नाइन नंबर का क्वेश्चन का आंसर चलिए मैं बताता हूं आपको। संविधान के प्रकार बताइए।
संविधान के कितने प्रकार है वो आपको मैं बताना चाहूँगा। देखिए संविधान के काफ़ी प्रकार है। वैसे मैं आपको मूलतः बताऊं तो इसके पांच प्रकार हो सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट की बात पांच प्रकार हो सकते हैं, और वैसे मैं आपको एक बार बता भी देता हूँ। फर्स्ट, जैसे फर्स्ट हो गया वो हो गया विकसित, क्या विकसित, ठीक है, विकसित संविधान हो गया। सेकंड हो गया बनाया गया संविधान, ठीक है। थर्ड हो गया लिखित संविधान, फोर्थ हो गया अलिखित संविधान, और पांचवें नंबर का हो गया लचीला संविधान, ठीक है। तो ये इसके एक तरीके से टाइप्स हो जाते हैं संविधान के, जो कि आप सभी छात्रों को भली भांति से पता भी होगा, ठीक है। संविधान के यही प्रकार होते हैं, विकसित संविधान, बनाया गया संविधान, लिखित संविधान, अलिखित संविधान, लचीला संविधान, ठीक है। तो ये इसके प्रकार है। लचीला संविधान देखो ये थर्ड नंबर का है अलिखित संविधान। इसके दो प्रकार माने जाते हैं, लचीला संविधान और कठोर संविधान, ठीक है। लचीला और कठोर इसके दो प्रकार माने जाते हैं, जो कि मैंने बिल्कुल आप सभी छात्रों को क्लियर कर दिया है। अब बात करते हैं दसवें नंबर की क्वेश्चन की। तो आपका जो दसवें नंबर का क्वेश्चन है वो है, विकासशील देशों के विकास में आने वाली बाधाओं में से किन्हीं दो बाधाओं के नाम लिखो। अब देखो दो बाधाओं के नाम मैं आपको बता भी देता हूँ। देखो विकासशील, चलिए मैं बता देता हूँ आपको। विकासशील देशों में पूंजी की कमी, आय की न्यूनता, बड़े पैमाने पर उद्योगों का अभाव, कृषि पर निर्भरता, धन एवं आय के वितरण की असमानता, बेरोजगारी एवं वित्तीय संस्थाओं को अभाव जैसी समस्याएं मौजूद होती है। इन समस्याओं के चलते विकास की गति अत्यंत धीमी होती है। इससे अनेक समस्याएं उत्पन्न होती है, जैसे कुपोषण की समस्याएं और भी हो सकती है, ठीक है। बाधाओं के नाम पर मतलब कि विकासशील देशों के विकास में आने वाली बाधाओं में किन्हीं दो बाधाओं के नाम लिखो। तो जैसे कि एक तो कुपोषण की, बाकी तो मैंने बिल्कुल क्लियर कर दिया है। बाकी एक जैसे बोल सकते हो कुपोषण की आ, मतलब कि शिकायत हो सकती है या एक तरीके से समस्या हो सकती है, ठीक है। और तो बाकी आपको पता ही होगा, जैसे गंदी राजनीति, गंदी राजनीति हो गई, भ्रष्टाचार हो गया, बढ़ती जनसंख्या हो गई, गरीबी हो गई, और सबसे बड़ी चुनौती बेरोजगारी, ठीक है। तो ये आपकी है, आप मतलब कि दो पूछे हैं, मैंने आपको यहाँ पर पाँच से छः बता दी है, ठीक है। एक बार फिर से बोल देता हूँ, जैसे गंदी राजनीति, भ्रष्ट गंदी रा, एक नंबर गंदी राजनीति, दो नंबर भ्रष्टाचार, तीन नंबर बढ़ती जनसंख्या, चार नंबर गरीबी, और पांचवा नंबर सबसे बड़ी बेरो मतलब कि बेरोजगारी सबसे बड़ी एक तरीके से बाधा ही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बारहवें नंबर का क्वेश्चन। बारहवें नंबर का क्वेश्चन है जो कि यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर दो स्तंभ दिए गए हैं, एक तो स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप, ठीक है, और जैसे वैसे सुमेलित करना है, तो चलिए एक बार मैं बता देता हूँ आप सभी को। स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप क्या होता है, देखो स्पेशल जो प्रोटेक्शन ग्रुप है उसके बारे में आप सभी छात्रों को चलिए मैं बता देता हूँ किससे सम्मिलित करेगा ये। देखो होता है और इस विशेष विशेष सुरक्षा बल इसको बोल सकते हैं और औद्योगिक प्रतिष्ठानों की सुरक्षा और अति महत्वपूर्ण व्यक्तियों की सुरक्षा। तो औद्योगिक प्रतिष्ठानों की सुरक्षा यहाँ पर स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के द्वारा होती है और केंद्रीय औद्योगिक पुलिस बल, ठीक है, केंद्रीय औद्योगिक पुलिस बल, देखो ये इसका मिलान ही हो जाएगा, ठीक है, ये इसका राइट मिलान हो जाएगा। औद्योगिक पुलिस बल तो यहाँ पर औद्योगिक प्रतिष्ठानों की सुरक्षा और स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप यहाँ पर अति महत्वपूर्ण व्यक्तियों की सुरक्षा, जैसे कोई सीएम हो गया या राष्ट्रीय मंत्री हो गया, उनकी सुरक्षा, ठीक है। तेरहवें क्वेश्चन की बात करते हैं, पृथ्वीराज चौहान के राजकवि और उनकी प्रसिद्ध रचना का नाम लिखिए। ये दो नंबर का क्वेश्चन है आपका। देखो पृथ्वीराज चौहान के राजने राजकवि का नाम मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, उनका नाम है चंद चंद ब चंद बरदाई, ठीक है, चंद बरदाई, उनका नाम था चंद बरदाई, ठीक है, चंद बरदाई उनका राइट नेम था और उनके द्वारा रचित ग्रंथ का नाम था, वो लिख देता हूँ यहाँ पर, पृथ्वीराज पृथ्वीराज रासो, ठीक है, पृथ्वीराज रासो उसका रचित ग्रंथ का नाम था, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने आपको यहाँ पर क्लियर कर दी है। देखो एक बार मैं फिर से क्लियर कर देता हूँ आप सभी छात्रों को। फर्स्ट तो ये कि पृथ्वीराज चौहान के राजकवि का नाम क्या था तथा उनकी प्रसिद्ध रचना का नाम। देखो राजकवि का नाम था चंद्र बरदाई और उनकी प्रसिद्ध कविता का नाम था पृथ्वीराज रासो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चौदहवें नंबर का क्वेश्चन, अरावली पर्वतमाला को राजस्थान की जीवन रेखा क्यों कहा जाता है, समझाइए। क्यों कहा जाता है? देखो अरावली पर्वत श्रृंखला को राजस्थान की जीवन रेखा कहा जाता है क्योंकि यह क्षेत्र प्राकृतिक क्या प्राकृतिक संसाधनों के से भरपूर है। राजस्थान की सबसे ज़्यादा वनस्पति और खनिज संसाधन इसी पर्वत श्रृंखला में पाए जाते हैं। यह पर्वत श्रृंखला राजस्थान की अधिकतर नदियों का उद्गम स्थल भी है। इस पर्वत श्रृंखला श्रृंखला में वन्य जीवों की भरमार है, इसलिए इसको राजस्थान की जीवन रेखा भी कहा जाता है, ठीक है। एक बार आप इसको खुद से लिख लेना, आपको पता लग जाएगा, या अपनी जो नोटबुक है उसमें देख लेना। मैं तो आपको बता ही रहा हूँ, ठीक है, मैं तो बता ही रहा हूँ जिससे कि आपको याद रहे। एक बार रिवाइज करके दोबारा से वीडियो को देख लेना जिससे कि आपको और भी कन्फर्म हो जाए। पंद्रहवें नंबर का क्वेश्चन है, मैं बिल्कुल आराम से बता रहा हूँ जिससे कि वीडियो थोड़ा लंबा हो जाए लेकिन आपको समझ में अच्छे से आ जाए। पंद्रहवें नंबर का क्वेश्चन है, मेक इन इंडिया शब्द का अर्थ बताते हुए यह कार्यक्रम भारत सरकार द्वारा क्यों चलाया गया? क्यों चलाया गया? चलिए मैं आपको बता देता हूं। देखो निर्माण को बढ़ावा देने एवं संवर्धन के लिए माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने कब 25 सितंबर, ठीक है, कब? 25 सितंबर 2014, 25 सितंबर 2014 को मेक इन इंडिया कार्यक्रम की शुरुआत की, जिससे भारत को महत्वपूर्ण निवेश एवं निर्माण संरचना तथा अभिनव प्रयोगों के वैश्विक केंद्र के रूप में बदला जा सके। ठीक है, इनका आ, मतलब कि अर्थ बताते हुए कार्यक्रम सरकार द्वारा क्यों चलाया गया था मेक इन इंडिया, और ये चलाया गया था 25 सितंबर 2014 को। ये हमारे श्री माननीय मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के द्वारा चलाया गया था 25 सितंबर 2014 को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं सोलह नंबर का, संसदीय व्यवस्था में राष्ट्रपति केवल नाम मात्र का कार्यपालिका प्रमुख होता है तथा वास्तविक कार्यपालिका शक्तियां प्रधानमंत्री में निहित होती है। इस कथन के आधार पर प्रधानमंत्री को प्राप्त किन्हीं चार शक्तियों को लिखिए। तो चार शक्तियों के बारे में आपको लिखना है, ठीक है। तो मैं इसको डायरेक्ट ही बता देता हूँ कि जो प्रधान मतलब कि एक तरीके से प्रधानमंत्री को प्राप्त किन्हीं चार शक्तियों को बताइए। तो ये इसका एक तरीके से मतलब कि राइट आंसर भी हो गया। जैसे मैं इनके कार्य भी बता देता हूँ और शक्तियाँ भी बता देता हूँ प्रधानमंत्री की क्या क्या शक्तियाँ रहती है, ठीक है। जैसे कार्यकाल भी रहता है, प्रधानमंत्री को नियुक्त कौन करता है और नियुक्ति प्रक्रिया हो गई। देखो मैं इसकी एक बार शक्तियाँ बता देता हूँ प्रधानमंत्री की, ठीक है। फर्स्ट तो ये कि प्रधानमंत्री द्वारा मंत्रियों की नियुक्ति एवं पद्धति के अनुसार सा राष्ट्रपति को ही जाती है, ठीक है। सेकंड है, लोकसभा में में बहुमत दल के नेता होने के कारण वह लोकसभा में शासन की प्रमुख नीतियों एवं कार्यों की घोषणा करता है तथा लोकसभा के सदस्यों द्वारा गंभीर विषयों से संबंधित पूछे गए प्रश्नों के उत्तर देता है, ठीक है। देश की वित्त व्यवस्था एवं राष्ट्र वार्षिक वित्तीय विवरण निर्धारित करने में भी प्रधानमंत्री की मुख्य भूमिका होती है। साथ ही में प्रधानमंत्री की सलाह पर मंत्रिपरिषद के सदस्य नियुक्त और बर्खास्त किए जाते हैं। बहुत बड़ी एक तरीके से उनके पास में शक्ति होती है। प्रधानमंत्री मंत्रियों के विभागों का आवंटन करता है तथा प्रधानमंत्री मंत्रियों के विभागों में परिवर्तन भी कर सकता है। इसके बाद मैं नेक्स्ट शक्ति बता देता हूँ कि प्रधानमंत्री किसी भी समय लोकसभा के विघटन की अनुशंसा राष्ट्रपति से कर सकता है। उसके बाद में नेक्स्ट बता देता हूँ, प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद की बैठकों की अध्यक्षता करता है तथा उनके निर्णय को प्रभावित करता है। एक लास्ट और बता देता हूँ कि संविधान के अनुच्छेद अठहत्तर के अनुसार प्रधानमंत्री को यह शक्ति है कि वह प्रशासन तथा विधान से संबंधित सूचना राष्ट्रपति को देता है, ठीक है। ये पावर हो गई। अगर इनमें से आप एक दो भी लिख देते हो तो आपको काफ़ी नंबर मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत पाकिस्तान विभाजन के पश्चात विस्थापितों द्वारा देश और समाज को आगे बढ़ाने में दिए गए योगदान का संक्षेप में वर्णन की करो।
तो आ, मैं बता देता हूँ, देखो भारत का विभाजन कब हुआ था, आ, एक तरीके से मैं आपको बता ही देता हूँ कि संक्षेप में एक तरीके से विवरण तो आप खुद कर सकते हो, लेकिन मैं फिर भी थोड़ा बहुत कुछ बता ही देता हूँ आपको कि भारत का विभाजन माउंट बेटन योजना के आधार पर निर्मित भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम यानी उन्नीस सौ सैंतालीस, आपको पता है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश आज़ाद आज़ाद हो गया था, के आधार पर किया गया था। इस अधिनियम में कहा गया था कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत व पाकिस्तान अधिराज्य नामक दो स्व स्वायत्तोपनिवेश बना दिए जाएंगे। ब्रिटिश सरकार सत्ता सौंप देगी। स्वतंत्रता के बाद ही चौदह अगस्त को पाकिस्तान अधिराज्य और पंद्रह अगस्त को संघ यानी बाद में भारत गणराज्य की संस्थापना की गई। इस घटनाक्रम में मुख्यतः ब्रिटिश सरकार ब्रिटिश भारत के बंगाल प्रांत के पूर्वी पाकिस्तान और भारत के पश्चिमी बंगाल राज्य में बांट दिया गया और इसी तरह ब्रिटिश भारत के पंजाब प्रांत को पश्चिमी पाकिस्तान के पंजाब प्रांत और भारत के पंजाब राज्य में बांट दिया गया। इसी दौरान ब्रिटिश राज्य में से सिलोन और बर्मा को भी अलग किया गया, लेकिन इसे भारत के विभाजन में नहीं शामिल किया जाता है। इसी तरह उन्नीस सौ इकहत्तर में, यानी कब, उन्नीस सौ इकहत्तर में, ठीक है, उन्नीस सौ इकहत्तर में पाकिस्तान के विभाजन और बांग्लादेश की स्थापना को भी इस घटनाक्रम में नहीं गिना जाता है। नेपाल और भूटान इस दौरान स्वतंत्र राज्य थे और इस बंटवारे से प्रभावित नहीं हुए। ये पूरी कहानी है जो कि मैंने बिल्कुल क्लियर कर दिया आप सभी को, ठीक है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठारहवें नंबर का। चलिए मैं ये भी बता देता हूँ कि सामाजिक क्या सामाजिक बहिष्कार क्या है। इसको आपको वैसे समझाना भी है कि सामाजिक एक तरीके से बहिष्कार क्या होता है और इससे आप क्या समझते हैं। देखो, यदि यदि कोई व्यक्ति या समूह किसी दूसरे सदस्य या समूह को, यानी कि कोई स्पेशल व्यक्ति है, किसी दूसरे व्यक्ति हो गया या कोई समूह हो गया, को किसी भी सामाजिक या धार्मिक रीति रिवाज या समारोह को देखने से रोकने या रोकने का प्रयास करता है, या सामाजिक धार्मिक या सामुदायिक समारोह लोगों के जमावड़े, मंडली, बैठक या जुलूस में भाग लेने से रोकता है, तो इसे सामाजिक बहिष्कार की श्रेणी में माना जाता है। समझ गए सामाजिक बहिष्कार क्या होता है। देखो, आप किसी एक विशेष समुदाय के स्टूडेंट हो या आप एक व्यक्ति हो, जैसे कि आप मान लीजिए जैसे ब्राह्मण हो गए, राजपूत हो गए, जाट हो गए, अहीर हो गए, आप कोई बड़ी कास्ट के एक तरीके से व्यक्ति हो और आप जैसे कोई भी शादी करते हो या कोई जुलूस करते हो या किसी गांव का मेला बढ़ता है या कोई आप समारोह कर रहे हो या आप कहीं पर भी एक तरीके से मंडली बना रहे हो या जमावड़ा कर रहे हो, तो आप चाहते हो कि कोई आ, मतलब कि नीची जात का या कोई अन्य बिरादरी का जो व्यक्ति है वो आपकी जात में ना है, तो इसको ही एक तरीके से सामाजिक बहिष्कार इसको बोल सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मैं बिल्कुल जितना आपको समझाने की कोशिश कर सकता हूं उतना समझाने की कोशिश कर रहा हूं, बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना समझ सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पर एक टिप्पणी लिखिए।
अब देखो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट क्या है, इसके बारे में मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कि अंग्रेज सरकार द्वारा भारत में सन अट्ठारह सौ अठहत्तर में, ठीक है, अट्ठारह सौ अठहत्तर में देसी प्रेस अधिनियम यानी वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पारित किया गया ताकि भारतीय भाषाओं के पत्र पत्रिकाओं पर और कड़ा नियंत्रण रखा जा सके। उस समय लॉर्ड लिंटन भारत का वाइसराय था, ठीक है। यानी कि इस प्रेस एक्ट का मतलब यह था कि जो भी चिट्ठियाँ भेजी जाती थी, जो भी पत्र भेजे जाते थे, भारतीय भाषाओं के जितने भी पत्र रहते थे या पत्रिकाएँ रहती थी, उन पर नियंत्रण या उनके ऊपर ध्यान रखा जाए कि कोई भी हमारे विरुद्ध यानी कि जो ब्रिटिश सरकार थी उसके विरुद्ध कोई भी एक तरीके से मतलब कि जो रहता है कि कोई मतलब कि मतलब बड़ा कदम ना उठा ले या कोई ऐसी हीन भावना ना उत्पन्न हो जाए कि जो ब्रिटिश सरकार से, ब्रिटिश सरकार को उससे नुकसान हो जाए, ठीक है। इस वजह से यह अधिनियम लागू किया गया था। अब देखो ये बिल्कुल शॉर्ट क्वेश्चन है, परंपरागत एवं गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधनों में अंतर बताइए। ये बिल्कुल शॉर्ट क्वेश्चन है जो कि आपको पता होगा। चलिए मैं एक बार फिर से बता देता हूँ जिससे कि आपको याद रहे थोड़ा, आपका याद किया हुआ। वैसे तो आपको अगर ये नहीं पता है तो आपका पढ़ने का कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। इसका है कि ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों में कोयला, पेट्रोलियम तथा बिजली शामिल है, जबकि ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोतों में ऊर्जा, सौर ऊर्जा, वायु ऊर्जा, बायोमास आदि शामिल है, ठीक है। ये सीधा सा इनका उदाहरण मैं आपको दे देता हूँ और बाकी आप स्पष्ट कर लेना। परंपरागत में तो क्या है, जैसे कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया या बिजली हो गया। गैर परंपरागत में क्या है, उसमें है सौर ऊर्जा, वायु ऊर्जा, बायोमास, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इक्कीसवां क्वेश्चन, सड़क दुर्घटनाएं कम से कम हो इस हेतु हम किन किन यातायात नियमों का पालन करना चाहिए। अगर आप सिटी में रहते हो तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, बिल्कुल आसान चीज़ है, बहुत नॉर्मल चीज़ है। जैसे कि वाहन चलाते समय वैध प्रपत्रों के साथ सदैव हेलमेट का प्रयोग करना चाहिए, यानी कि एक प्रपत्रों के यानी कि जो रेगुलेशन रहते हैं, इंस्ट्रक्शन रहते हैं या रूल रहते हैं, उनके अनुसार आपको हेलमेट यूज करना चाहिए। आपको बत्ती के हिसाब से चलना है। चार पहिया वाहनों में सीट बेल्ट का प्रयोग करना चाहिए। निर्धारित गति से अधिक गति व नशे या नींद की हालत में वाहन नहीं चलाना चाहिए। अगर आपको यह हालत है या तो ड्राइविंग नहीं करिए या करे तो आप पीछे बैठ जाइए, ठीक है, पीछे बैठ जाइए। आप आपकी खुद की गाड़ी है तो पीछे बैठ जाइए, नहीं तो या कैब वगैरह, ओला वगैरह जो भी रहता है, ऊबर वगैरह जो भी रहता है वो आप कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के मानचित्र में निम्न को दर्शाइए। राजस्थान का आपको पता है ये, जैसे भारत का ये नक्शा हो गया, ठीक है, ये ये नक्शा हो गया भारत का, ये नक्शा हो गया, ठीक है। एक बार मैं दोबारा से बना देता हूँ भारत का नक्शा।
चलिए एक बार मैं बना देता हूँ आपके लिए भारत का नक्शा। ठीक है, ये भारत का नक्शा हो गया। ठीक है, तो एक बार मैं आपको बता देता हूँ कौन कहाँ पे है, जिससे कि आपको याद रहे। ठीक है, जैसे राजस्थान की बात करते हैं, राजस्थान आपका इधर आ गया, ये राजस्थान आ गया। ठीक है, राजस्थान आ गया, हिमालय पर्वत ये इधर की तरफ हो जाएगा, नई दिल्ली ये राजस्थान के पास में नई दिल्ली है। ठीक है, हिमालय पर्वत नई दिल्ली बता दिया मैंने, जम्मू कश्मीर ये ऊपर की तरफ जम्मू कश्मीर आ गया। ठीक है, बंगाल की खाड़ी, बंगाल खाड़ी ये इधर आ गई। ठीक है, बंगाल की खाड़ी शायद इधर रहेगी, बंगाल की खाड़ी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है गुजरात, ये गुजरात नीचे आ गया। ठीक है, तो ये इसका राइट हो गया। बाकी बंगाल खाड़ी बता दी मैंने, हिमालय पर्वत बता दिया, जम्मू और कश्मीर आपको पता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत को, जैसे मैं बोलता हूँ, भारत को कितने भौगोलिक प्रदेशों में बांटा गया है, नाम लिखिए, कितने में बांटा गया है। देखो मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ, बाकी आपको एक्सप्लेन खुद को करना है। अगर मैं एक्सप्लेन करने बैठ गया तो बहुत लंबा वीडियो जाएगा। वैसे मैं बता दूं, भारत को पांच भौगोलिक प्रदेशों में विभाजित किया गया है। जैसे थार का मरुस्थल हो गया, देखो थार मरुस्थलीय प्रदेश, दक्षिणी का पठारी प्रदेश, पूर्वी पश्चिमी तटीय प्रदेश व द्वीप समूह। ठीक है, पांच भागों में बांटा गया है। बाकी नाम भी मैंने आपको बता दिया है कि जैसे थार मरुस्थलीय प्रदेश, दक्षिणी का पठारी प्रदेश, पूर्वी तटीय प्रदेश व द्वीप समूह, और बाकी और भी होंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राजस्थान की ऋतुओं का वर्णन कीजिए। तो राजस्थान की जो ऋतु है, देखो वैसे मैं उनका नाम बता देता हूँ। जैसे फर्स्ट ऋतु हो गई आपकी ग्रीष्म, ठीक है, मैं जी से यहाँ पर दर्शा देता हूँ। सेकंड ऋतु हो गई आपकी वर्षा, इसको वी से दर्शा देता हूँ। थर्ड ऋतु आपकी हो गई, वो हो गई शरद, इसको एस से दर्शा देता हूँ। फोर्थ ऋतु हो गई आपकी शीत, इसको मैं एस टू से दर्शा देता हूँ। ठीक है, आपकी हो गई ग्रीष्म, वर्षा, शरद और शीत। ठीक है, ये चार आपकी ऋतु हो गई। इनके बारे में आपको एक्सप्लेन करके बता देना कि इसमें शरद में क्या होता है, ग्रीष्म में क्या होता है। ठीक है, इसके बाद में आपका चौबीसवें नंबर का क्वेश्चन है, भारतीय संविधान द्वारा नागरिकों को कौन कौन से मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं तथा किन्हीं दो मौलिक अधिकारों को संक्षेप में वर्णन करिए। एक बार मैं आपको मौलिक अधिकार बता देता हूँ, बाकी आप खुद से लिख देना, यानी एक्सप्लेन खुद से कर देना। भारतीय संविधान द्वारा नागरिकों को कौन कौन से मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं। देखो मौलिक अधिकार मैं बता देता हूँ। फर्स्ट में देखो समानता का अधिकार हो गया, स्वतंत्रता का अधिकार हो गया, शोषण के विरुद्ध अधिकार हो गया, धर्म संस्कृति एवं शिक्षा की स्वतंत्रता का अधिकार हो गया, संपत्ति का अधिकार तथा संवैधानिक उपचारों का अधिकार। अब एक तो यह समानता का अधिकार आप दर्शा देना, यानी कि मतलब कि वर्णन कर देना इसके बारे में, और दूसरा आप ये है आपका जैसे शोषण के विरुद्ध हो अधिकार हो गया, इसके बारे में आप बता देना, या आप जो ये स्वतंत्रता का अधिकार है इसके बारे में बता देना। ठीक है, इनमें से कोई सा भी बता देना, सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्तव्यों के बिना हमारे अधिकार खोखले हैं। भारतीय संविधान द्वारा नागरिकों के कौन कौन से मौलिक कर्तव्य निर्धारित किए हैं।
कौन कौन से, देखो वैसे मैं आपको कर्तव्यों की जो सूची है वो बता देता हूँ। जैसे देखो संविधान का पालन करे और उनके उसके आदर्शों का, संस्थाओं का, राजध्वज एवं राष्ट्रीय गान का आदर करे, स्वतंत्रता के स्वतंत्रता के लिए राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संजोए रखे और उनका पालन करे, भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे तथा उसे अक्षुण्ण अक्षुण्ण रखे, ठीक है। तो ये चीज़ें थी जो मैंने बता दी, बाकी एक्सप्लेन आप खुद से कर देना। बाकी देखो जो मैं मैं रहता तो वो मैं खुद ही बताते चल रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, उसके बारे में बात करते हैं। अट्ठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के प्रमुख कारणों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। तो ये वर्णन आपको करता है। देखो मैं इसके बारे में थोड़ा बहुत आपको मैं बता देता हूँ, बाकी आप खुद से कर लेना कि अट्ठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः उत्तरी और मध्य भारत तक ही सीमित था। वर्षों से भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की विस्तारवादी नीतियों, प्रशासनिक नवाचारों और आर्थिक शोषण के परिणाम स्वरूप भारत के लोगों में असंतोष पैदा हुआ। यही असंतोष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के कारण, यानी कि causes of revolt of 1857 in Hindi के तौर पर माना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जलियांवाला बाग हत्याकांड का वर्णन कीजिए। अब देखो ये जनरल डायर के द्वारा किया गया था, बाकी मैं थोड़ा बहुत और बता देता हूँ, बाकी आप खुद से कर लेना वर्णन। वैसे तो मैं आपको बता ही रहा हूँ, फिर भी आपको थोड़ा बहुत बता देता हूँ कि जलियांवाला बाग हत्याकांड भारतीय इतिहास में एक कलंकित घटना है, आपको भी पता है ये चीज़, बहुत लोग मारे गए थे। अमृतसर के जलियांवाला बाग में एक भीड़ शांतिपूर्ण तरीके से इकट्ठी हुई थी, तो ब्रिटिश सरकार ने उस पर गोली चलवा दी थी, जिसमें अनेक निर्दोष और निहत्थे लोग मारे गए थे। अंग्रेजों की गोली से बचने के लिए अनेक लोग उसी बाग में मौजूद एक कुएं में भी कूद गए थे। और ये तेरह अप्रैल कब करवाया गया था? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में करवाया गया था जनरल डायर के द्वारा, ठीक है, जिसमें हजारों लोग मर गए थे, मतलब कि कुछ तो गोलियों से और कुछ कुएं में पड़कर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो ये आपके टोटल क्वेश्चन थी जो क्वेश्चन थे जो जिनके बारे में मैंने आपको बता दिया। एक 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 क्वेश्चन का जो आ, मतलब कि आंसर है वो भी मैंने क्लियर कर दिया है। बाकी आपका काम है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, साथ में लाइक एंड सब्सक्राइब ठोकना, ठीक है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।